बादाम के बाद नंबर आता है जो ड्राई फ्रूट्स या कहें कि सूखे मेवे के अंदर फिर काजू का। काजू का भी बहुत उचित अच्छा प्रयोग हो सकता है Ayurveda के जरिए से, यदि आप इसका प्रयोग करना सीख जाएं या आपको पता लग जाए कि इसके किस प्रकार के नेचर होता है तथा कौन कौन से रोगों में ये कार्य करने वाली होती है। इसी काजू के बारे में आज हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सादर प्रणाम, मैं विशाल एक बार पुनः स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल SANATAN MARG पर। काजू, जिसके बारे में Ayurveda ऐसा कहता है कि यह प्रकृति के अंदर मधुर होता है, यानी कि इसका रस होता है, यानी कि स्वाद होता है, वो मीठा होता है, खाने में मीठा लगता है। साथ ही साथ इसकी जो पोटेंसी होती है वह उष्ण वीर्य है, अर्थात कि गर्म पोटेंसी का है, हॉट पोटेंसी का, शरीर के अंदर उष्णता पैदा कर सकता है। फिर यह लघु है, यानी कि पचने में हल्का है, लाइट इन डाइजेशन है, आसानी से पच जाता है। और दोषों की बात करें तो खास करके वात और कफ का नाश करने वाला है और पित्त की थोड़ी बहुत वृद्धि करने वाला है। तो इस प्रकार से इसके गुण कर्म बताए गए हैं। बात करें इसके फायदों की तो यह उष्ण और लघु है, अर्थात कि हॉट और साथ ही लाइट इन डाइजेशन है, तो हमारे पाचन को बहुत अच्छा करने वाला है, यह हमारी भूख को बढ़ाने वाला है, आसानी से पच जाने वाला है क्योंकि हल्का है पचने के अंदर, तथा उष्ण है तो अग्नि का दीपन करने वाला है, डाइजेस्टिव फायर को और अच्छा करने वाला है, ताकि हम अन्य भोजन भी बहुत ही अच्छे से पचा सकें। तो हमारे पाचन को सुधारने वाला है, उसे दुरुस्त करने वाला है। साथ ही साथ फिर यह IBS जैसी समस्या के अंदर बहुत अच्छा कार्य करता है, Irritable Bowel Syndrome, खास करके IBS का वो रोग जो मंद अग्नि के कारण हो और विषम अग्नि के कारण हो, यानी कि वातज और कफज IBS दोनों के अंदर बहुत अच्छा काम करने वाला है। जो गर्मी के कारण या पित्त के कारण होता है पित्तज IBS, उसके अंदर उतना अच्छा नहीं है क्योंकि ये उष्ण है या गर्मी को बढ़ाने वाला है। तो इस प्रकार से वातज और कफज संग्रहणी या ग्रहणी रोग के अंदर बहुत उचित कार्य करने वाला है। फिर यह वात का नाश करता है, तो पेट इत्यादि में बनने वाले जो गैस होती है या गोला होता है, गुल्म जिसे कहा जाता है, इस तरह की समस्या के अंदर ये बहुत अच्छा काम करने वाला है। खाते ही पेट में गैस बनने लगती है, बहुत तेज तेज से डकार आने लगती है, इस तरह की समस्या में ये उचित वर्क करता है। यह वात और कफ नाशक है, तो ये वात नाशक होने के कारण से जो शरीर के अंदर लघुता या हल्कापन होती है, कमजोरी की समस्या होती है, ताकत या स्ट्रेंथ खो देना शरीर का, या वजन बहुत ज्यादा सडनली घट जाना, डिक्रीज हो जाना, इस तरह की सभी रोगों के अंदर, इस तरह की सभी समस्याओं के अंदर काम करने वाला है। खास करके ऐसी समस्या के अंदर इसका काजू का बादाम के साथ या कहें कि जो आलमंड्स होता है उसके साथ मिला करके सेवन करना बहुत ही अच्छा रहता है। ये सोने पे सुहागा की तरह काम करता है, क्योंकि जो आलमंड या बादाम होता है खास करके वात नाशक होता है, वायु उसको अच्छे से खत्म करने वाला होता है, और जो काजू होता है ये वात कफ नाशक है। तो दोनों को जब एक साथ मिलाएंगे तो वात विकारों के अंदर बहुत ही उचित काम करने वाले होते हैं। फिर यह वृषम यानी कि शुक्र को बढ़ाने वाला, स्पर्म को बढ़ाने वाला, स्पर्म काउंट और उसकी क्वालिटी को बढ़ाने वाला है, या कहें कि मर्दाना ताकत को बढ़ाने वाला है। धातुगत किसी भी कमजोरी को यह दूर करने वाला है, फर्टिलिटी आपकी अच्छी करने वाला है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, दोनों के अंदर बहुत ही अच्छा काम करता है। फिर यह कफ का नाश करने वाला है। कफ अर्थात आपके वजन को भी घटाने में सहायक होता है। वजन घटाने के लिए बेसिकली इसका जो प्रयोग होता है दूध इत्यादि के साथ या घी इत्यादि के साथ नहीं किया जाता है।
दूध, घी इत्यादि के साथ यदि आप इसका सेवन करेंगे तो ये आपके वजन को बढ़ाने वाला है, क्योंकि यह वात का नाश करने वाला है, शरीर का ब्रहणम भी करता है। बस इसका अनुपान अगर बदल दिया जाए, इसके सहयोगी औषधि को बदल दिया जाए, जैसे जब इसको दूध के साथ आप इसका सेवन करेंगे या घृत इत्यादि में भून करके उसको दूध में क्रश करके उबाल करके पिएंगे तो आपके शरीर को ये बढ़ाने वाला होता है। और यदि आप दूध इत्यादि के साथ सेवन नहीं करेंगे या सादा इसको खाएंगे या कहें इसको शहद इत्यादि के साथ जब इसका सेवन करेंगे तो आपके शरीर को घटाने वाला है, यानी कि ये दोनों काम करता है, क्योंकि वात का भी नाश करता है तो शरीर को बढ़ाएगा, कफ का नाश करता है तो शरीर को घटाएगा। बस इसकी अनुपान औषधि यानी कि सहयोगी औषधि को हम अगर बदल देंगे तो यह दोनों काम करता है। फिर यह मेद यानी कि बुद्धि को बढ़ाने वाला है, आपको इंटेलिजेंट बनाने वाला है। खास करके बुद्धि के अंदर जब रुक्षता आ जाती है यानी कि वायु डोमिनेंट हो जाती है तो उसके अंदर बार बार भूलना, याददाश्त की कमी होना, या कहें कि जो भुलक्कड़ स्वभाव हो जाता है उस प्रकार का हो जाता है, चंचल स्वभाव हो जाता है, एक चीज पर स्थिर ना रहना, इस तरह की समस्या को यह दूर करने वाला है। खास करके उस समय इसका सेवन जो है दूध या घृत इन दोनों के साथ, या कहें कि दोनों में से किसी एक के साथ, घी में आप काजू को अच्छे से सेक लें, उसका सेवन करें, उसको रख लें किसी डब्बे इत्यादि में, या कहें कि जब घी में सेक रहे हैं उसके बाद भी उसको क्रश करके दूध में उबाल करके पी सकते हैं, या घी में नहीं सेकते हैं तो दूध इत्यादि में उबाल करके सेवन करें तो आपके बुद्धि के लिए ये बहुत ही अच्छा काम करने वाला है। फिर आपकी अस्थि धातु पर बहुत अच्छा काम करता है, हड्डियों के लिए, हड्डियों की कमजोरी हो, उसका घनत्व तो कम हो गया हो, उसकी ताकत घट गई हो, या वात बहुत ज़्यादा हड्डियों में बढ़ गया हो, चटक चटक की आवाज़ आती हो हड्डियों से, इस तरह की सभी समस्या के अंदर वो बहुत ही अच्छा काम करने वाला है। उसमें भी इसका सेवन दूध इत्यादि के साथ ही करना चाहिए। साथ ही साथ आपकी बॉडी में कैल्शियम इत्यादि को ये बढ़ाने वाला है, हड्डियों को दुरुस्त करने वाला है। फिर यह पांडुहर यानी कि एनीमिया या खून की कमी को भी दूर करता है। रक्त की कमी या हीमोग्लोबिन का कम हो जाना, खास करके महिलाओं के अंदर ये समस्या अधिक होती है, तो उसके अंदर भी काजू का प्रयोग आपके लिए बहुत ही अच्छा हो सकता है दूध इत्यादि के साथ में। यदि अग्नि मंद हो तो उसका सेवन घी इत्यादि के साथ भी किया जा सकता है, या कहें कि डाइजेशन कमजोर हो तो उसको घी इत्यादि में भूनकर सेवन करें। अगर डाइजेशन बहुत अच्छा है तो दूध इत्यादि के साथ भी काजू चल सकता है, वह खून को बढ़ाने वाला है। फिर व्रणहर यानी कि घाव इत्यादि को आसानी से भरने वाला है। घाव या चोट कई बार कट इत्यादि लग जाए तो उसका घाव जल्दी भरता नहीं है, पस जल्दी सूखता नहीं है, तो ये कफ का नाश करने वाला है। उष्ण है प्रकृति में तो अपनी उष्णता से कफ को सुखाने वाला है। तो जल इत्यादि तत्व जो घाव में बहुत अधिक हो जाते हैं, अगर वो नहीं सूखेंगे तो घाव जल्दी भरेगा नहीं, तो उसे ये आसानी से सुखाने वाला है और घाव को जल्दी से जल्दी ठीक करने वाला है। फिर वात के एक और रोग की बात करें तो अर्श या कहें कि ड्राई पाइल्स या बादी बवासीर जिसको कहा जाता है, जिसमें मस्सा हो जाता है, रक्त इत्यादि जिस बवासीर में बहता है, खूनी बवासीर जो होता है वह उष्णता के कारण होता है, लेकिन जो बादी बवासीर होता है वह ड्राइनेस के कारण होता है। तो जिसके अंदर वात डोमिनेंट होता है उसके अंदर ये बहुत अच्छा काम करने वाला है। खूनी बवासीर जो कि पित्त के कारण होता है उसके अंदर उतना अच्छा काम नहीं करता है। तो बादी बवासीर के अंदर इसका सेवन करना आपके लिए अच्छा हो सकता है अपनी डाइट के अंदर। इसके सेवन की बात करें तो खास करके वात कफ नाशक है, तो वात कफ जैसी समस्या के अंदर या वात कफ प्रकृति वाले इसका अच्छे से सेवन कर सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं।
पित्त वालों को भी यदि सेवन करना है तो इसका प्रयोग घी या दूध इत्यादि के साथ करें, कभी कभार करें, जो कि इसकी उष्णता को कम कर देने वाला है, उसको ठंडा कर देने वाला है, या कहें कि इसकी उष्णता को शांत कर देने वाला, उसका प्रभाव कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से काजू का सेवन करें और औषधीय इसके लाभ उठाएं। इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक और स्वास्थ्यवर्धक जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंचे। आज के लिए विदा लेते हैं, सादर प्रणाम।